काश मेरा नाम कुछ और होता, ये नाम ना होता। तो ये चीज़ मुझे सबसे बुरी लगती।
Hello everyone, welcome back to your channel. तो पहले तो मैं कहना चाहूँगा थैंक यू आप सभी को, क्योंकि मेरे <laughs> पहले पचास सब्सक्राइबर हुए। मुझे पता है बहुत छोटी अमाउंट है, बट स्टिल मेरे लिए काफ़ी बड़ी है। एटलीस्ट मेरे पहले पचास सब्सक्राइबर्स तो हुए, वो भी मैंने किसी को शेयर नहीं किए थे। आप लोगों को कुछ ना कुछ तो पसंद आया होगा, इसलिए आप लोगों ने सब्सक्राइब किया। और बस मुझे इसी चीज़ से मोटिवेशन मिलती है कि मैं और वीडियोस बना सकूँ। और आज मेरे टर्मिनल्स हो चुके हैं ख़त्म, तो मैं फिर तो मुझे लग ही रहा था यार मुझे एक वीडियो बनानी चाहिए जल्द से जल्द, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, बीच में एक हफ्ते से ऊपर हो गया वीडियो नहीं बनी है, ज़्यादा ही टाइम हो गया शायद से। क्योंकि यार आप भी समझ सकते हो टर्मिनल्स चल रहे थे, पढ़ना भी था, PSM खुद में कितना बड़ा सब्जेक्ट है और पूरी PSM की बुक ही आ रही थी, टर्मिनल बस नाम नाम का था, सब कुछ ही आ रहा था PSM में। तो फिर तो अगर आप अपनी क्लास में last roll number हैं तो मैं जो ये तीन बातें बताने वाला हूँ ना आपको, सच में आप इस चीज़ से एग्री करोगे ही करोगे। तो पहली चीज़ है अटेंडेंस के टाइम पे हल्ला होना। देखो यार, जब भी हमारी क्लास में अटेंडेंस होती है ना, तो पहले roll number जो रहते हैं तो क्लास में एकदम शांति बनी रहती है, आराम से चलता है। पर जब तक लास्ट में आता है ना, मेरी, मैं सबसे लास्ट हूँ, तो जब तक मुझ पे आती है ना अटेंडेंस के टाइम, तो इतना हल्ला हो चुका होता है क्लास में कि मैं उछल उछल के बोल रहा हूँ प्रेजेंट प्रेजेंट, कोई नहीं सुनता। ऐसा लगता, फिर मुझे कंफर्म करने के लिए जाना पड़ता है कि मेरी अटेंडेंस लगी कि नहीं लगी। और कई बार ऐसा होता है कि कंफर्म करने जाओ तो फिर यार टीचर्स बोलते ही हैं उस टाइम पे सो रहे थे कि जब अटेंडेंस चल रही थी, पर उन्हें भी दिख रहा है इतना हल्ला हो रहा था, मैं बोल भी रहा हूँ। स्टार्टिंग बच्चों को जल्दी होने लगती है कि हम जाएँ हम जाएँ हम जाएँ। इरिटेट मैं इस बात से होता हूँ कि अगर मैं प्रेजेंट हूँ फिर भी अगर एबसेंट लग जाए तो बुरा तो लगेगा ही यार, तुम सुबह सुबह आ रहे हो। बच्चे हॉस्टल से एलटी में नहीं आ पाते, एलटी मतलब लेक्चर थिएटर में नहीं आ पाते। मुझे यहाँ घर से इतनी दूर से जाना पड़ता है, फिर भी मैं हमेशा टाइम पे पहुँच जाता हूँ। तो तुम सोच सकते हो जब वो सौ मीटर दूर से हॉस्टल से आने में इतना रो रहे, मैं इतनी दूर से रोते रोते जा रहा हूँ, तो यार अगर अटेंडेंस ना लगे तो बुरा तो लगेगा ही। पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़, जब वाइवा होता है ना, जब इंटरनल्स में वाइवा चलते हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं, तुम्हें लास्ट में भेजा जाता है क्योंकि roll number वाइज होता है। ग्रैंड वाइवा के टाइम पे ना सबसे पहले जिस बकरे की बलि दी जाती है वो सबसे last roll number रहता है, मुझे बुलाया जाता है जाओ। अब एग्जामिनर किस तरीके के क्वेश्चन पूछ रहा है कुछ नहीं पता रहता, वो पूछने शुरू करते हैं। वैसे एग्जामिनर्स यूजुअली ठीक ही क्वेश्चन पूछते हैं, इतना टफ भी नहीं पूछते। उन्हें भी देखना होता है बच्चे को कितना आता है कितना नहीं आता। वो डायरेक्ट ही ऐसा क्वेश्चन दे देंगे जो आता ही नहीं, तो आधी क्लास ही नहीं बता पाएगी, कुछ ही होंगे। यूजुअली ऐसे क्वेश्चन पूछ जाते हैं जो सबको पता हो। पर फिर भी ऐसा रहता है कि अगर दो चार लोग पहले चले गए तो क्वेश्चन हमें भी थोड़ा पता चल जाता है, हम भी थोड़ा एक दूसरे से पूछ लेते हैं अगर नहीं आ रहा होता क्लासिफिकेशन वगैरह।
तो ये चीज़ मुझे सबसे बुरी लगती है। और तीसरी चीज़ जो सबसे ज़्यादा <laughs> मुझे हर बार जब भी रिटन एग्ज़ाम होता है मुझे लगता है यार कभी काश मेरा नाम कुछ और होता, ये नाम ना होता है। क्योंकि तुम एग्ज़ाम हॉल में बैठे हो ना तो तुम्हें चार पॉइंट्स ही मिलेंगे, वो भी चारों एक्सट्रीम, एक स्क्वायर के जो कॉर्नर्स होते हैं उन पे ही बैठाया जाएगा तुम्हें। और सच में मेरे से बस आगे एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन रहता है अगर मैं पूछ सकूँ उससे तो, बाकी साइड में कोई नहीं रहता, बहुत दूर रहते हैं दूसरे बच्चे बैठे हुए। जो बीच में रहते हैं ना, मिडल मिडल का हिस्सा जो एग्ज़ाम हॉल में बैठे रहते हैं, उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदा रहता है। अब ऐसे तो नहीं पूछेंगे कि यार अपनी शीट दे दे, ये कर दे, क्योंकि टीचर्स घूम घूमते रहते हैं। पर हाँ इतना ज़रूर है, देखो जैसे ये हमारा PSM का अभी टर्मिनल का वो है, तो इसमें एक क्वेश्चन आया था शॉर्ट नोट ऑन BFHI। अब BFHI मुझे पता ही नहीं था, अगर मुझे इसकी फुल फॉर्म भी पता चल जाती तो मैं कुछ तो लिखता, अपने मन से ही लिख देता, कुछ याद आ जाता, पर मुझे कुछ नहीं पता चल रहा था वहाँ पे, तो बिल्कुल अटैम्प्ट ही नहीं कर पाया मैं। और अटैम्प्ट करना <laughs> बहुत ज़रूरी रहता है क्वेश्चन, अगर तुम कुछ भी अटैम्प्ट करोगे कुछ तो फ़ायदा होगा। अटैम्प्ट करने के लिए मिला ही नहीं मुझे, जब आता ही नहीं था कहाँ से अटैम्प्ट करो। बाकी मेरे पास आ गई है। और पता है ये जो एक्सट्रीम कॉर्नर्स होते हैं इनमें परेशानी क्या होती है, टीचर हमेशा फ्रंट में खड़ा होगा या लास्ट में खड़ा होगा देखने के लिए <laughs> कि लोगों की गर्दन हिल रही कि नहीं हिल रही। जो सेंटर बच्चे रहते हैं ना वो बैठे बैठे से बोलते हैं, आगे वाले से सुन लेते हैं। तो बस यही मतलब। अब देखो तुम बोलोगे कि यार चीटिंग करना तो गलत बात है, हाँ चीटिंग करना गलत बात है, पर जब तुम प्रोफेशनल एग्ज़ाम में बैठे हो ना और तुम्हारे यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम है, प्रॉफ के एग्ज़ाम में, तो अगर तुम फेल हो ना तो तुम अफोर्ड कर ही नहीं सकते यार, तुम्हें दोबारा सप्ली देनी पड़ेगी दो महीने बाद, बहुत इरिटेटिंग लगता है। तुम्हें रिटर्न एग्ज़ाम भी देना है, थ्योरी एग्ज़ाम भी देना है, साथ में प्रैक्टिकल्स भी देना है, तो तुम समझ सकते हो मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा ऐसा हो जाएगा यार दोबारा पढ़ो, ये करो वो करो, इससे बढ़िया एक ही बारी में जो निकलता रहे निकलता रहे, सबसे बेस्ट वही है। तो ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगती। ऊपर से मेरा last roll number है तो मेरे सिर्फ आगे एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है, मेरे पीछे कोई नहीं है, तो मैं आगे वाले से पूछूंगा, उसने मना कर दिया, <laughs> उसने नहीं दिखाया, नहीं बताना चाहा मुझे, तो मैं पीछे से कहीं से पूछ नहीं सकता ना साइड से पूछ सकता हूँ, तो मैं वहीं पर बस मेरी इन्फॉर्मेशन वहीं पर ब्लॉक हो जाती है। जो मिडल में रहते हैं ना उन पर आगे पीछे दो साइड में ऑप्शन रहते हैं, चारों तरफ से इन्फॉर्मेशन आ रही होती है। अगर उन्हें इससे नहीं पता, इससे पता होगा, इससे पता होगा, किसी को तो पता होगा। यहाँ तो किसी को पता नहीं है, एक ही को पता है, पता है, नहीं पता, नहीं पता, फिर काम ख़त्म। <laughs> तो बस यही है, ये तीन चीज़ें आप देखना ज़रूर। आप अगर roll number आपका लास्ट है तो आप इन तीन चीज़ों को ज़रूर देखोगे कि होती होंगी यार आपके साथ, क्योंकि मेरे साथ तो हमेशा स्टार्टिंग से हो रही है यार, स्टार्टिंग से मैं इसी चीज़ से परेशान रहता हूँ। तो फिर इस वीडियो में बस इतना ही था। इस वीडियो को शॉर्ट रखते हैं क्योंकि बस मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता था आप लोगों से कि मेरा last roll number होने की वजह से मुझे क्या-क्या परेशानी होती है। तो बस फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने चारों तरफ एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट बना के रखिए और मेरे लिए भी पॉजिटिव एनवायरनमेंट बनाइए। वो कैसे? चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके, और हाँ शेयर ज़रूर करना अगर आप लोगों को पसंद आई। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।